तो मद्या प्रदेश की राजदानी भोपाल में कुछ अग्यात लोगों ने शिव मंदीर में शिवलिंग को खंडित कर दिया घटना हनुमान गंस्थाना शेत्र के चोला इलाके की है इस घटना की जानकारी तब हुई जब सुबा शिव भक पूजा करने मंदीर पहुचे तो उने जैसे ही जानकारी हुई बात पूरे इलाके में आग की तरफ फैल गई जहां इस घटना के बाद लोगों में नारास गिये है वही शिवलिंग तोड़े जाने की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुच गई और पुलिस ने केस दर्च कर अब जाज शुरू कर दिय तो आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यह वही शिवलिंग है जिसे तोड़ कर खंडित कर दिया गया जो हमें मीडिया रिपोर्ट से जानकारी मिल रही है भोपाल के हनुमान गंस थाने के पास चोला रोड पर वीर सावर कर चौक पर पिपलेश और मादेओ का मंदीर है इस मंदीर में इस शिवलिंग को रात में कुछ उपद्रवियों ने पत्थर मार कर तोड़ दिया पुदवार तीन अगज दो हजार बाइस की सुबा जब लोग पुजा करने शिव मंदीर पहुचे तो उनके सामने टूटा शिवलिंग था इसे लेकर छेतर के रहिवासियो में बहुत ज़ादा आक्रोस है और अब यह भी जानकारी मिल रही है कि आक्रोशीत हिंदू संकटन इस कृत्य के खिलाब सड़कों पर भी उतर गए है चल्सी लोकल से युफ्ती को फेकनी की कोशिश मुंबई में वारिशकार वैड़लच मुक्यमंद्री ने जारी किये नए दिशानिर देश शारुक खान की बेड़े आरिंखान गिरुफता भारा सरकार का बड़ा फैसला बंद्रागास से मुंबई करों को लोकल मेंट लिए खबरों का शांसा मुंबई बोले तो मेट्रो मुंबई